Welcome back friends, मैं हूँ वर्षा फ्रॉम जेमडे हाउसिंग और आज आपके लिए में लेके आगई हूँ एक 3BHK बहुत ही स्पेशेस, बहुत ही अच्छी लोकालिटी के अंदर 3BHK का फ्लाट जो की 100 स्क्योर यार्ड में रहने वाला है फ्लाट में अगर मैं बिल्डिंग की बात कहूं तो बिल्डिंग में 3 तरीके की यूनिट रहने वाली है, 2-3BHK और एक आपका 1BHK लिफ्ट आपको दे रहे हैं, कार पार्किंग आपको दे रहे हैं, 80-90% इसमें लोन की फसलेटी आपको अविलेविल हो जाएगी सबी तरीके की लोकल मार्केट नियर बाइ मेट्रो द्वार का मोड रहने वाला है और मैक्सिमम डिस्टेंस आपका विदिन जो है 600-800 मिटर के बीच में रहने वाला है तो फ्रेंड्स जाना टाइम ना लेते हुए सीधा स्टार्ट करते हैं आज का ये 3BHK का विडियो प्रेंड्स जाना लेते हुए स्टार्ट करते हैं प्रेंड्स जाना लेते हैं प्रेंड्स जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं अभी बिल्डिंग में एंटर कर चुकी हूँ मेरे लेफ्ट हैंड्स पर रहने वाला है हमारा स्ट्एर केस का एरिया और मेरे राइट हैंड्स जाना लेफ्ट जो की जल्दी ही अक्टिवेट हो जाएगी और अभी मैं एंटर कर चुकी हूँ हमारे 3BH के फ्लाट के अंदर और आप देख सकते हैं कितना स्पेशियस रहने वाला है हमारा लेविंग एरिये का स्पेश पूरा आप अपना L टाइप कहीं आप हैं सोफे की प्लेस्मेंट कर सकते हैं वुडन अगर मैं फ्लोर टाइलिंग की बात करू तो हमारी टाइल्स रहने वाली है आपको कोई भी स्क्रेच नहीं आने वाला इसके अंदर और कलर कॉमिनेशन आप देख सकते हैं कितना बहतरीन हम असमें आपको करके दे रहे हैं फॉल्सलिंग के डिजाइन देख लेते हैं फॉल्सलिंग बहुत ही यूनिक डिजाइन की हमने बीच में शैंडलेयर और दो फेंस आपको इसमें प्लेस करके दे रहे हैं फ्रंट की अगर मैं वाल की बात करूँ तो इस पे वाल पेपर का काम आपको देखने को मिल जाएगा और साथ में इस पे एक बहुत ही यूनिक हम ग्लास वर्क जो की रेड जो है गोल्ड रोस कलर क हमारा ङूह काम रहने वाला है अगर बात करूं हमारे इस वाल की तो व gewoon देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक led POLY प्लेस कर दे रहे हैं जो कि आप देख सकते हैं अगर नीचे कोई आ रहा है तो आप यहां पे चек कर सकते हैं कि आपके नीचे में डोर पे कौन आया है और सेकेंड और थर्ड बेड्रूम की तरफ लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखा देती हूं हमारी लेडिस स्पेशल किचन किचन आप देख सकते हैं कितनी ब्यूड़फुल स्पेशियस रहने वाली है हमारी ये किचन किचन में हमने वाइट मारवल का स्लैप की उपर काम किया है नीचे आप जो डौट देख रहे हैं नीचे के आप बास्केट्स देख रहे हैं हमने मैट कलर में यूज किये हैं बहुत ही अच्छा कलर कॉमिनेशन हमने रखा हुआ है कटलेरी बास्केट आपको मिल जाएगी बर्तन की आपको बास्केट यहाँ पर मिल जाएगी स्लैंड और रोज गोड़ ग्लास वरक का काम करके आपको दे रहे हैं. यहाँ पिंदर आप देख सकते हैं. मुवेाबल रहने वाला है, हमारा जो टैप का कनेक्शन है. और यहाँ पिंदे अपना आरो प्लेस कर लिजी मोज़ाएं. चिमनी हमारी automatic रहने वाली है, चिमनी आप देख सकते हैं, और friends इसमें हमने आपको special fridge के लिए space दिया हुआ है, आप यहाँ पर अपना fridge प्लेस कीजिए, fridge का space आप देख सकते हैं, कितना वाइड रहने वाला है, और अगर मैं बात करूँ इसके false link के design की, तो false link के design देख लेते पर, और बाहर से मैं इसका partition दिखा देती हूँ, जिसमें आपको यह partition का काम तो करी रहा है, साथ में living area में आपका, यहाँ पर TV cabinet का काम भी proper तरीके से कर रहा है, वहाँ पर आप अपनी sitting placement कीजिए, और यहाँ पर आप अपना TV cabinet देख सकते हैं, तो friends मैं लेगे चलती हूँ, हमारी first bedroom की तरफ आप लोग आ जाए, जो कि मेरा balcony के साथ में attached रहने वाला है, friends आप देख सकते हैं, यह bedroom हमारा की तरफ स्पेशियस रहने वाला है, बेडरूम की अगर मैं स्पेसिफिकेशन की बात करूँ तो इस वाल पे हमने आपको जो है वाल पेपर का काम करके दिया है आपको दो-दो fancy light लगा के दे रहे हैं, false ceiling का design देख लेते हैं एक बार, false ceiling हमारी square shape में रहने वाली है, और यहाँ पे हम आपको एक separate cupboard almira दे रहे हैं, जो कि हमारी काफी अच्छे depth के साथ में रहने वाली है, और काफी spacious हमारी almira रहने वाली है, इस वाली अगर मैं window की बात क एक लिए आप ऊपर डाइफिट की जगे छोड़िए जहाँ पे आउट में window ऐसी प्लेस कर सकते हैं, यह आपको ventilation के लिए बहुत अच्छा रहेगा, और attached balcony के साथ रहने वाली है हमारी, तो attached balcony दिखा ज़ती हूँ, यहाँ पे आपका washing machine का special space रहने वाला है, tap का connection रहने वाल से आपको glass का काम बिल जाएगा, तो friends, यह हमारी attached balcony के साथ रहने वाला है bedroom, अब मैं लेके चलते हूँ हमारे second bedroom की तरफ, second bedroom आप देख सकते हैं, अब मैं एंटर कर चुकि हमारे second bedroom में, जो कि हमारा master washroom के साथ में रहने वाला है, अब देख सकते हैं, यहाँ bed की placement कर लिजे, दबल बैड आप प्लेस कर सकते हैं, front wall आप देख सकते हैं, इसकी wallpaper का design हम करके दे रहे हैं, साथ में, दोनों side में आपको covered mirror बना के दे रहे हैं, और नीचे रहने वाले हमारा side tables, जो की और बिल्कुल फ्रेंट पर रहने वाले हमारा TV cabinet, तो TV cabinet देख सकते हैं, कितना wide space का रह देखे मिल जाती है, और यहां पर आपको कुछ भी रखने के लिए डिस्पले, और आप मैं दिखा रहते हूं, आपको इसका टैज वाश रूम, एंटक तक ताइल्स का काम है, शार आपको लगा के दे रहे हैं, गीजर का connection करके दे रहे हैं, डबलू सी आपको western मिल जाती है और वाश वेशन भी आपको separate मिल जाता है, सभी तरीके के sanitary parts जो हैं हमारे बहुत अच्छे रहने वाले हैं, फॉलस लिंग का design देख लीज़े एक बार आप, और यहां पर रहने वाली है ventilation के लिए window, ये window हमारी balcony में खुलती है, तो आप देख सकते हैं, friends, ये हमारा second bedroom था, अब मैं लेके चलती हूँ, हमारे third bedroom की तरफ, जो कि मैं अपने living area से निकल के third bedroom की तरफ जाओंगी, लेकिन उससे पहले आप, को मैं common washroom दिखा देती हूँ, common washroom आप देखिए, उपर तक आपको exhaust, मतलब ventilation के लिए, शार के लिए, गीजर के लिए point मिल ज और third bedroom रहने वाला है हमारा, बिल्कुल living area से attach, अब देख सकते हैं, ये भी मैं आपको third bedroom पूरा well forest करके देने वाली हूँ, इस wall पे तो हमने पूरा का पूरा आपको जो है, फurniture का काम आपको करके दे रहे हैं, जिसमें आपकी sliding door almira मिल जाएगी, आप देख सकते हैं, कितना अच्छा काम, standard quality का काम आपको करके दे रहे हैं, पूरी spacious covered almira आपको देखने को मिल जाएगी, double door sliding है, तो इससे भी आपको space देखने को मिल जाएगा, friends, और इधर पे हम आपको बना के दे रहे हैं, हमारा पूरा dressing almira, dressing almira भी simple नहीं है, कि सिर्फ आपको शीशा लगा के दे मिरर तो आपको लगा के दिया है, साथ में आपको आपको आप देख सकते हैं, अंदर आपको storage के लिए भी हम point दे रहे हैं, और उपर भी आपको covered मिल जाते हैं, हाइट्रोलिक्स का यूज़ किया है, तो easily वो open भी हो जाएगा, और easily आपका close भी हो जाएगा, तो friends, यह हमारा पूरा dressing है, नीचे भी हम storage के लिए काफी बड़े आपको drawers बना के दे रहे हैं, जिसमें आप चाओ तो प्रे शूज वगेरा भी रख सकते हैं, फ्लोरिंग टाइल्स की अगर मैं बात करूँ तो फ्लोरिंग की टाइल्स आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे color combination के साथ में हमें टाइल्स वर किया है, इस वाल पे हमने आपको जो है, वाल पेपर का काम करके दे रहे हैं, इस bedroom में भी आपकी ventilation मिल जाती है, आप देख स हमारा 3BH के, हमारा 90 square yard का फ्लाट है, तो आप देख सकते हैं, बहुत ही special काम इसमें हमने आपको extra करके दे रहे हैं, बहुत ही अच्छे color combination के साथ में सबी तरीके की facility आपको इसमें मिल जाएंगी, और तो और friends, पूरा market place area रहने वाला है, लोकलिटी जो रहने वाली है, आपको किसी भी तरह की कोई problem ने आने वाली है, बिल्कुल आपके door से आपको e-rickshaw भी मिल जेगा connecting road के लिए, तो जल्दी से visit कर लीजे, unit limited है, call करके इसको book कर आ लीजे, और हम आपको इसको जो है as it is दे देंगे, तो friends, कैसा लगा आज का आपको ये मेरा वीडियो, अगर वीडियो पसंद आया है, तो flat को जल्दी से जाकर वीडियो को like कर दीजे, और मेरी वीडियो को like करके मेरी चानल को subscribe भी कर दीजे, thank you so much